Hello friends, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही tasty और बहुत ही यम्मी जलेबी की रेसिपी, एकदम kurkuri और बहुत ही बढ़िया जलेबी हम घर पर ही बनाएँगे और बिना किसी ईस्ट के और ये बहुत ही झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। तो फिर आइए हमसे बनाना शुरू करते हैं। इंस्टेंट जलेबी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, आइए देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक बाउल लिया है और इसमें मैं लूँगी मैदा। यहाँ मैंने एक कप मैदा ली है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और दो चुटकी मैंने यहाँ लिया है फूड कलर। आप चाहें तो रेड या ऑरेंज वाला कलर भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ येलो फूड कलर लिया है। और यहाँ मैंने आधा कप दाल को भिगोकर रख दिया था। ये उड़द की दाल है, बिना छिलके वाली, जो वाइट कलर की होती है वो वाली दाल है। इसको मैंने भिगोकर मिक्सी में इसका पेस्ट बना लिया है। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ मैंने एक कप पानी लिया है और अब इस पानी को इसमें डालकर थोड़ा थोड़ा डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और एक पेस्ट जैसा बनाकर तैयार कर लेंगे, जिससे कि हम जलेबियाँ बनाएँगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें ऐड किया है और इसका एक सॉफ्ट बैटर जैसा तैयार करेंगे। तो इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इस तरह से चम्मच की मदद से अच्छे से फेंटते हुए चला लेना है और इसमें कोई गुठलियाँ या लम्स ना रहें, जिससे कि हमें जलेबी बनाने में परेशानी हो सकती है। तो हमें इसे अच्छे से फेंटना है। आप चाहें तो इसे हाथ की मदद से भी अच्छे से फेंट सकते हैं। मैंने यहाँ चम्मच से किया है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम सॉफ्ट और हमारा जो बैटर है वो बनकर तैयार हुआ है। और यहाँ आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लगा है और पानी थोड़ा सा बच भी गया है। तो इतने पानी में हमारा जो बैटर है वो बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम इसे रख देते हैं साइड में और यहाँ मैंने एक पैन लिया है और अब हम चाशनी बना लेते हैं सबसे पहले। तो चाशनी बनाने के लिए हमने यहाँ ली है चीनी। तो मैंने यहाँ दो कप चीनी ली है और अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो मैंने यहाँ दो कप चीनी में डेढ़ कप पानी का यूज़ किया है, जिससे कि हमारी एकदम परफेक्ट चाशनी बनकर तैयार होगी। तो मैंने यहाँ डेढ़ कप पानी इसमें ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से हिला लेंगे। और अब हम गैस जलाकर इसे रख देंगे गैस पर। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे गैस जलाकर गैस पर रख दिया है और हमारी चाशनी में अच्छे से उबाल भी आ चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे सफ़ेद वाली इलायची और थोड़ा सा फूड कलर जो हमने बचा कर रखा था। इससे हमारी जलेबियों को जो कलर है बहुत ही बढ़िया आएगा और इलायची से इसमें जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है, बहुत ही अच्छी हमारी जलेबियाँ जो हैं वो बनकर तैयार होती हैं।
तो हम इसे बीच बीच में चलाते हुए चेक भी करते रहेंगे। हमें जो चाशनी है वो एक तार की चाशनी चाहिए। जलेबी बनाने के लिए एक तार की चाशनी होती है। तो हमें भी यहाँ एक तार की चाशनी की ज़रूरत है तो हम वैसे ही चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं चाशनी हमारी कुछ कुछ होने लगी है और अब मैंने इसमें थोड़ा सा कुछ ड्रॉप नींबू के ऐड किए हैं, जिससे कि हमारी जो चाशनी है वो जमेगी नहीं और हमारी जलेबियाँ जो हैं वो बहुत ही बढ़िया बनेंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ एक तार की चाशनी हमारी जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है और इस तरह से हम चेक करेंगे। तो हम गैस कर देते हैं बंद, चाशनी हमारी तैयार है। तो आज हम यहाँ जलेबियाँ बनाएँगे दूध के पैकेट से। दूध की जो थैली होती है उससे हम जलेबियाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से, और इसे मैंने ऊपर से थोड़ा सा काट दिया था जिससे कि अंदर से धोने में परेशानी ना हो। तो तो हमने जो बैटर बनाकर तैयार किया था उस बैटर को हम चम्मच की मदद से इस तरह से इसमें डाल देंगे। और अगर आप चाहें तो इसे किसी ग्लास में लौट कर और ग्लास से भी अच्छे से फिल कर सकते हैं, क्योंकि उससे वो बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो हमारा जो बैटर है वो अच्छे से फिल हो चुका है और अब हम इसे ऊपर से एकदम बंद कर देंगे किसी रबड़ की मदद से। इसे लॉक हम इसलिए कर रहे हैं जिससे कि हमारा जो बैटर है जलेबी बनाते हुए ऊपर से ना निकले, तो हम इसे ऊपर से सील कर देंगे। और तो अब हम इसे नीचे की साइड से एक सीज़र यानी कैंची की मदद से इसे कट कर देंगे। हमें जलेबियाँ जितनी मोटी या जितनी पतली बनानी है उतना ही हम इसे कट करेंगे। तो मैं यहाँ जलेबियाँ थोड़ी पतली ही बनाना पसंद करूँगी, क्योंकि पतली जलेबियाँ बहुत ही बढ़िया और kurkuri और rasili बनकर तैयार होती हैं, तो मुझे वैसी ही जलेबियाँ पसंद है। तो उसी हिसाब से इसे कट किया है। तो मैंने यहाँ ऑलरेडी तेल गर्म होने रख दिया था, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया हमारी जो जलेबियाँ हैं वो बन रही हैं। और इस तरह से हम एक एक करके सारी जलेबियों को बना लेंगे। तो जलेबियाँ हमारी सारी हो चुकी हैं, एक तरफ से ये अच्छे से सिक चुकी हैं। तो अब हम इसे पलट देंगे और इस तरह से अलट पलट के हम इन्हें करारा सिकने तक ऐसे ही फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं दोनों तरफ से हमारी जो जलेबी है एकदम बढ़िया सुनहरे कलर की जो है वो सिक कर तैयार हो चुकी हैं और हमें इसी तरह की जलेबियाँ चाहिए। तो अब हम इसे निकाल कर डायरेक्ट चाशनी में डाल देंगे। चाशनी जो है वो हल्की गर्म होनी चाहिए, एकदम ठंडी चाशनी में हम जलेबियाँ नहीं डालेंगे। अगर आपकी चाशनी ठंडी हो गई हो, पहले बनाकर रखी हो, तो आप इसे हल्का सा गर्म कर लें। जब तक हमारा दूसरा बैच बनकर तैयार हो रहा है तब तक हम इस जलेबियों को निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारी जलेबियाँ कितनी rasili और कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई हैं, है ना, एकदम मार्केट जैसी जलेबियाँ। और ये दिखने में जितनी अच्छी हैं उतनी ही ये खाने में भी बहुत ही लाजवाब, बहुत ही यम्मी बनी है। तो हम इसी तरह से अब दोबारा से सारी जलेबियों को बना लेंगे।
सेम वही प्रोसेस करेंगे हम, दोबारा से हम इन्हें पलट देंगे। और इस तरह अलट पलट के हम इन्हें सुनहरा होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद फिर हम इसे चाशनी में डाल देंगे। और चार से पाँच मिनट के बाद हम इसे चाशनी से निकाल लेंगे क्योंकि हमारी जलेबियाँ हैं जो वो अच्छे से एकदम उसमें चाशनी ऑब्जर्व हो जाती है। तो आप देख सकते हैं हमारी जो जलेबियाँ हैं उनमें चाशनी अच्छे से ऑब्जर्व हो चुकी है और अब मैं इन्हें भी निकाल कर एक प्लेट में रख लूँगी। तो इसी तरह से हमारी जो है वो सारी जलेबियाँ बनकर तैयार हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया, बहुत ही क्रिस्पी और रसभरी जलेबी हमारी बनी है और ये दिखने में भी बहुत ही बढ़िया लग रही है, एकदम मार्केट जैसी जलेबियाँ हमारी बनकर तैयार हुई हैं। तो आप भी इसे अपने घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए आप आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।